इस वक्त हम पापोश के कब्रिस्तान में मौजूद हैं और फ़ातिहा करने अमूमन लोग आते हैं, अपने प्यारों को याद करते हैं, जाने वाला चला जाता है, लेकिन ज़ाहिर सी बात है ये एक कुदरत का निज़ाम है, हर एक एक इंसान के बाद हर दूसरे इंसान ने जाना है और वक्त मुकर्रर है। लेकिन जो कहानी आज हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं और जो बातें आप सुन रहे हैं और जो जो दीवानगी तो मैं नहीं कहूँगी, लेकिन वो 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 जानवर जिसकी आपने बातें सुनी, जो यहाँ कब्रों में पानी देने के बहाने पता नहीं क्या क्या करता रहा, किस दिल से करता रहा, इंसान सोच के भी एक मिनट के लिए दिल रुक जाता है। आप भी हैं, मैं भी हूँ, हर एक ने इस मौत का मज़ा चखना है और हमारी आखिरी आरामगाह यही है। लेकिन हैरान मैं इस बात पे हूँ कि क्या अब हमें इस बात की भी दिल में खौफ होगा कि हम कब्र में जानवरों से महफूज हैं या नहीं, कब्र के अजाब की तौबा और दीगर जो हम अपने रब से इस्तिग़फ़ार करते हैं, उसके साथ साथ हम हमें ये भी सोचना होगा कि क्या हमारी आखिरी आरामगाहें और ख़ास तौर पे ख़वातीन की आखिरी आरामगाहें भी महफूज हैं या नहीं। आइए आपको थोड़ा सा दिखाते हैं इस कब्रिस्तान में बहुत बड़ा कब्रिस्तान है और बहुत इर्द गिर्द आबादी भी है, लेकिन अंदर की तरफ ऐसा इलाका है जो कि काफ़ी दूर कब्रें हैं और काफ़ी अंदर की तरफ हैं। बड़े पैमाने पे ये फैला हुआ है, बड़ा मारूफ और मशहूर भी है। यहाँ पर इसके इर्द गिर्द आबादी है, काफ़ी बड़ी लोकेशन है। लेकिन ये हादसा बहरहाल यहाँ हुआ और जिनके साथ हुआ वो उनकी रूह तो अल्लाह ताला उसको सुकून पहुँचाए, लेकिन लॉज इतने सख्त करने पड़ेंगे कि बेहुरमती की सज़ा खाली एक साल is just not acceptable. Assemblies में ऐसा लॉ बनाना पड़ेगा कि ऐसे लोगों को ऐसी सज़ा दी जाए और ऐसा अंजाम हो और उस कैफर किरदार तक पहुंचाया जाए ताकि आने वाली सात, दस, पंद्रह नस्लें सोचें, सोचने से भी गुरेज करें कि वो कोई ऐसी हरकत कर सकते हैं। कोशिश करते हैं यहाँ पर किसी से हमारी बात हो जाए, अगर गोरकन से या किसी से, और थोड़ा सा अंदर भी आपको दिखाते हैं।
ये हाँ ये देखना इस तरफ कोई आबादी नज़र नहीं आएगी आपको ना इस तरफ कोई आबादी नज़र।
कि अब हम अंदर जा रहे हैं। हाँ, आपका नाम क्या है भाई?
मेरा नाम मुख्तियार।
और मुख्तियार भाई, आप यहाँ क्या काम करते हैं?
मैं मजदूरी करता हूँ और कभी पानी वानी भी डालता हूँ।
अच्छा, आप रहते यहीं हैं?
नहीं, हम खैराबाद में रहते हैं, गुलशन बिहार के आगे ना खैराबाद, वहाँ रहते हैं।
कहाँ रहते हैं? हाँ, ये बताएं कि यहाँ जो अभी एक वाक़या पेश आया है, रियाज नामी आदमी जो पकड़ा गया, उसके हवाले से आप क्या जानते हैं?
जी। उसके देखो जी, हम तो जो है ना सुबह आते हैं आठ बजे, ठीक है, शाम को पाँच बजे हम लोग चले जाते हैं।
हम्म
तो इस चीज़ का हमें भी इल्म नहीं था ये क्या हो रहा है।
हम्म
अगर इल्म, ये तो हमने अखबार में देखा, टीवी में देखा, तो हम तो खुद हैरान हो गए कि ये क्या हो गया है।
हम्म
अगर गैरतमंद होता तो ये करता है।
नहीं, आ, आप इतने अरसे से यहाँ हैं तो जो गोरकन हैं, दीगर पानी डालने वाले हैं, उनसे सलाम दुआ होती है, बातचीत होती है, ये तो कभी आपकी उसकी सलाम दुआ हुई?
सलाम दुआ होती है। नहीं हुई है, मतलब यहीं पानी वो भी करता था, लेकिन हमें इस चीज़ का तो पता नहीं था कि ये क्या काम कर रहा है।
हाँ, यही मैं पूछ रही हूँ ना। नहीं, ये मैं नहीं पूछ रही आपसे, मैं खाली ये पूछ रही हूँ क्या आप उसको सलाम दुआ हुई आपके, जानते थे आप उसको?
हाँ, ऐसे जानते तो वहीं कहानी देता, हम भी वहीं होते थे।
अच्छा अच्छा, ये बताएं कि जब वो आपसे बातचीत करता था, सलाम दुआ, पानी वानी डालता था, तो आपको वो बिल्कुल एक आ, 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 मतलब है सही नॉर्मल शख्स लगता
जान जी, वो तो बिल्कुल नॉर्मल लगता था। पाँच वक्त की नमाज़ पढ़ता था, इस चीज़ पाँच वक्त की भी नमाज़ पढ़ता था।
है?
इस चीज़ का हमें भी पता नहीं कि ऐसा कि नमाज़ भी पढ़ता है पाँच वक्त की, ये काम कर रहा है।
वज़ीरी नाम का ये आदमी कोई होता था?
वज़ीरा होता था पहले, अब वो मर गया है।
कितना अरसा पहले मरा है?
ये तो तकरीबन मेरे ख्याल में अठारह साल, तीन साल हो गए होंगे, दो तीन साल ऐसे ही हुए हैं।
अठारह या दो तीन?
नहीं नहीं, दो तीन साल हुए हैं, उसको नहीं देखा हमने।
वो कैसा आदमी था?
पहले तो वो भी सही था, वो भी यही काम करता, चरस मरस पीता था, वो यही काम करता था। अब अल्लाह जाने वो क्या करता था क्या नहीं करता।
ये दोनों दोस्त थे,
नहीं नहीं, दोस्त नहीं थे, ऐसे काम करते थे वो भी।
इकट्ठे काम करते थे।
इकट्ठे काम करते थे, तो ज़्यादा उठना बैठना होता है ना किसी के साथ। भाई दस लोग कब काम कर रहे हैं एक, एक दफ्तर में, एक जगह, एक कहीं, तो दो तीन की ज़्यादा हो गई तो तो इस वाक़ये का आपको टीवी से पता चला?
जी जी, हाँ, वो तो उठना बैठना क्यों नहीं होता है। जी, टीवी से पता चला है।
आपको कभी शक ही नहीं हुआ? यहाँ किसी गोरकन ने कभी कोई बात नहीं की?
नहीं नहीं नहीं,
मतलब है साठ से ज़्यादा ख़वातीन की लाशों के साथ वो कब्रों में घुसकर बेहुरमतियाँ करता रहा।
हमें तो इस चीज़
पूरे कब्रिस्तान में पानी देने वाले गोरकन, आसपास के लोग, किसी को खबर ही नहीं हुई।
नहीं, हमें इस चीज़ का इल्म नहीं, हमने टीवी में देखा और अखबार में देखा, बस ही पता चला है।
गोरकन से बात हुई फिर?
नहीं, गोरखान से नहीं बात हुई हमारी।
फिर यहाँ आके किसी से तो मालूम किया होगा ना कि ये क्या हो गया।
अब वो तो मतलब है कि जो इधर पानी वाले खड़े हुए थे, ये हमने पूछा कि भाई ये क्या हुआ है, सब हैरान थे कि ये क्या हो गया है।
हम्म
एक चीज़ नहीं देखा तो उस चीज़ को हम कैसे बोलें।
बहुत शुक्रिया भाई, बहुत शुक्रिया।
कितने साल से हो या?
ये मेरे को दो ढाई साल हो गए।
दो ढाई साल।
जी।
तो दो ढाई साल में तुमने ये किस्सा किससे सुना? कैसे या कितने लोगों से?
ये बहुत लोगों से सुना, यानी कि उस टाइम तो खुद आए थे।
कौन?
मैं बेहुरमती जब हुई थी ना, तो सुबह हम सब मोहल्ले वाले आए थे कि भाई कब,
हाँ हाँ। नहीं, लेकिन इसने तो स्लैब रख दिया था ना, तो तुम्हें कैसे पता बेहुरमती हुई है?
हाँ, तो रात को इन लोगों ने पकड़ लिया था ना
बेहुरमती करते हुए फिर?
स्लिप रखते हुए। तो फिर ये बात फैल गई मोहल्ले में कि भाई कब्रिस्तान में ये काम हुआ है।
हाँ, कैसे पता चला? मुझे समझ में नहीं आ रही, कैसे पता चला?
चारे के यहाँ का मुंशी है, वो आ रहा था, तो उसने कहीं देखा इसको, कहने में आते हैं कि भाई बंदा बहुत डरा हुआ था और स्लिप इसने थोड़ी रखी हुई थी, थोड़ी बाकी थी।
हाँ, अच्छा,
तो चारिक ने जब इसको देखा, अंदर आके देखा तो स्लिप वो पड़ी हुई थी और बंदा बहुत ख़राब हो गया था, उसी जगह से निकल आया था।
हाँ, ये मतलब ये खुद नहीं, मिट्टी विट्टी लगी हुई थी उस पे क्या?
तो हाँ, रात को निकल आया उसी, यानी कि यहाँ कब्र के साथ बेहुरमती की है, ये जैसे बाहर निकला है तो चारिक ने इसको एकदम पकड़ा, पकड़ा हुआ है।
हम्म, कब्र से निकलते हुए ही पकड़ लिया।
नहीं नहीं, कब्र से उतरते हुए, यानी कि एक स्लिप रख दिए थे,
हाँ,
स्लेब हटी हुई।
पता लग रहा था कि स्लिप, हाँ, कि उस टाइम नहीं पूछा।
ये स्लैब रखे। तो शारिक ने पूछा नहीं तुम क्या कर रहे थे अंदर?
फिर सुबह सब बलोचों को बता के फिर पूछा, फिर इसको पुलिस के हवाले भी किया था कि बस क्या हुआ था,
नहीं, फिर इससे जब सुबह पूछा तो इससे क्या कहा, मैं क्या कर रहा था?
ये नहीं मान रहा था।
आप कितने सुबह से रात तक होते हो?
नहीं, हमारी ड्यूटी है सुबह दस बजे से लेकर दो बजे तक, फिर चार बजे से लेकर मगरिब की अजान तक।
हाँ,
मगरिब को हमारे को दिहाड़ी मिल जाती है, हम सब लोग चले जाते, टोटल कब्रिस्तान खाली हो जाता है।
फिर आप चले जाते हो और बस ये फिर ये लोग कौन?
फिर ये लोग बैठे रहते हैं, ये मुंशी लोग जो होगा, बड़े बड़े मुंशी जो होगा, ये लोग बैठे रहते हैं, ये बैठे रहते हैं।
हाँ हाँ हाँ, ये बैठे रहते हैं, उसके बावजूद ये बेहिस आदमी, जलील इंसान कब्रों में घुसता रहा है।
तो इनकी कोई अंदर कोई वो नहीं है ना, काम नहीं है, यानी कि अंदर के, हाँ, यानी कि अभी आप बोलोगी तो दो तीन बंदों को अगर रख दिया तो फिर तो ये काम हो सकता है लाजमी।
आ, अंदर किसी को क्या पता क्या कर रहा है। रखना तो पड़ेगा, मोहल्ले वालों को करना पड़ेगा। जो कहानी आज हमने आप तक पहुंचाई है, इसका मकसद ये है कि एक तो ऐसे शैतान सिफ्त इंसानों को पकड़ने वाले ऑफिसर्स को हम खिराज तहसीन पेश करते हैं, नो डाउट उनके एफर्ट से, और दीगर लोग जिनको शक हुआ, जिन्होंने टिप ऑफ किया, नॉर्थ नाज़िमाबाद की पुलिस स्टेशन के जो एस एच ओज़ हैं, डी एस पीज़ हैं, जिनसे आप आपने ख़ुद भी उनकी गुफ्तगू सुनी, जो सारा टाइम हमारे साथ रहे पापोश के कब्रिस्तान में। और आ, आ, यही दुआ करेंगे कि हमारी आखिरी आरामगाह है और अल्लाह ताला यहाँ पे जो चले गए हैं उनकी मग़फ़िरत फ़रमाए और हम सब पे अपना रहम फ़रमाए और हम पे अपना करम फ़रमाए। लेकिन जो आला शख्सियात आज का ये प्रोग्राम देख रही हैं, ख़ास तौर से लॉ मिनिस्ट्री और उसके साथ साथ दीगर जो इदारे हैं, उनको इस बात का एहसास होना चाहिए कि इस किस्म के जराइम के लिए सख्त से सख्त सज़ा मुकर्रर की जाए, चाहे नेशनल असेंबली में बिल लाना पड़े, लेजिस्लेशन करानी पड़े या लॉ डिपार्टमेंट खुद लेजिस्लेशन करे। इस चीज़ को मैं चाहती हूँ और मेरी रिक्वेस्ट है कि ना सिर्फ असेंबली में उठाया जाए, ख़ास तौर पर ख़वातीन इस इशू पर डिबेट करें, इसको सेनेट में उठाया जाए और इसको बहुत सीरियसली लिया जाए। ये कोई मजाक की बात नहीं है, ये एक बहुत घिनौना और बहुत बड़ा जुर्म है और जितना बड़ा ये जुर्म है उतनी ही बड़ी इसकी सज़ा होनी चाहिए। तमाम उलमा हजरात से मेरी रिक्वेस्ट है कि आप सब इस पर अपना अपना मौक़िफ़ वाज़े तौर पर पेश करें और हुकूमत वक्त पर प्रेशर डालें कि इस जानवर सिफत शख्स को वो सज़ा दी जाए ताकि आने वाले वक्त में लोग याद रख सकें। मुझे इजाज़त दीजिए, Facebook पर अपने फीडबैक देते रहिएगा। इस तरह की और मज़ीद स्टोरीज़ हम आप तक पहुंचाएंगे और दुआ ये करेंगे कि ऐसी खौफनाक ना हो, लेकिन मुआशरे में जहाँ भी इस किस्म का क्राइम हमें मिलेगा वो हम आप तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।